नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं rahasya ke paar और आज इस वीडियो में एक्सप्लेन करने जा रहे हैं दी वैम्पायर डायरीज का सीज़न 8 का एपिसोड नंबर 3। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले कहना चाहूंगा वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अब देखते हैं एक रिकैप लास्ट एपिसोड का। लास्ट एपिसोड में हमने देखा सैरा सेल्वाटोर की डेथ हो जाती है, स्टेफन उसे बचा नहीं पाता और सिबिल दोनों के ऊपर बहुत ज्यादा काबू पा लेती है एनजो और डेमन पे। उसी वन पे हम देखते हैं कि स्टेफन अब प्रपोज कर देता है कैरोलाइन को वेडिंग के लिए और वो एक्सेप्ट भी कर देती है। और अब देखते हैं इस एपिसोड में पहला सीन एक विजन है जो सिबिल दिखाने लग रही है डेमन को, जहां पर हम देखते हैं कि पानी के अंदर अलीना मर जाती है अपने पेरेंट्स के साथ और बचती नहीं है उस स्टोरी में। और हम देखते हैं गाड़ी को बाहर निकाल लेते हैं, पुलिस और पैरामेडिक दोनों टीम आ चुकी थी। और हम देखते हैं पैरामेडिक और कोई नहीं, शेरिफ थी। और वहां पर वो बोलती है 3 लोगों की डेथ हुई है और अलीना गिलबर्ट सबसे कम उम्र की है। और ये सुनने के बाद इमोशनल हो जाती है क्योंकि उसकी बेटी की दोस्त थी। और ये विजन दूर खड़ा डेमन देखने लग रहा था और उसके साइड में सिबिल खड़ी थी और वो उससे पूछती है तुम जानते हो अलीना कौन है? और ये कहने को बोलता है नहीं मैं नहीं जानता। और ये कहने को सिबिल स्माइल करती है और कहती है बस मुझे यही चाहिए था। और एक तरह से उसकी मेमोरी इरेज करने लग रही थी और अलीना की जगह अपने आप को रख रही थी और अलीना को वहां से बिल्कुल खत्म कर रही थी उसकी मेमोरी से, जिससे वो ह्यूमैनिटी टर्न ऑफ कर दे और उसके अंडर कंट्रोल आ जाए। वहीं हम देखते हैं अब रियल टाइम में सिबिल एक तरह से एनजो के दिमाग के अंदर झांकना चाहती है बट वो नहीं देने दे रहा और वो कह रही है कि ह्यूमैनिटी टर्न ऑफ कर दो। बट एनजो बोल रहा है ऐसा क्यों करना है, मैं तुम्हारे काम करता रहा हूँ, तुम्हें प्रॉब्लम क्या है? और ये कहने के बाद पीछे डेमन बैठा था और बोलते इतनी जल्दी नहीं मानने वाला ये, 70 इयर्स इसने टॉर्चर ही सहा और इससे ज्यादा टॉर्चर सह सकता है जितना तुम कर रही हो इसको। और ये कहने का बोलते हाँ वही तो मैं कह रही हूँ, ये क्यों नहीं मान रहा है जब तुम आराम से मान चुके हो, ये पता नहीं क्यों नहीं मान रहा है। और ये कहने के बाद गुस्सा हो जाती है और बोलती है प्लान बी सोचना पड़ेगा, आ, बी स्टैंड फॉर बानी। और ये सुनने के बाद एनजो बोलता है मुझे उससे कोई मतलब नहीं है और वो मेरी लाइफ में कोई मैटर भी नहीं करती है। और ये कहने के बाद सिबिल बोलती है ओके वो तुम्हारे लिए मैटर नहीं करती है तो लेट्स ट्राई इट. डेमन तुम मेरी बात सुनो, क्या तुम मेरे लिए बानी बेनेट को मार दोगे? और ये कहने के बाद डेमन बोलता है हाँ पक्का मार दूंगा क्योंकि उसकी ह्यूमैनिटी टर्न ऑफ थी। उसी मोमेंट पे हम देखते हैं कि अब एनजो डरने लगता है। अब फिर वहीं हम बानी को देखते हैं जो अभी सेल्वाटोर हाउस में थी और सरप्राइज करती है कैरोलाइन को बेड पे ही और कहती है तुम्हारी शादी होने वाली है जल्दी और तुम अंगेज हो चुकी हो। और ये कहने के बाद खुश हो जाती है और बोलती है हाँ बट मुझे तुम्हारे लिए बुरा लग रहा है, तुम मेरे लिए स्माइल मत करो, मुझे पता है एनजो नहीं है तुम्हारे पास। और तभी बानी बोलती है इट्स ओके, मैं तुम्हारे लिए बहुत ज्यादा खुश हूँ और मैं तुम्हारे लिए शैंपेन लाई हूँ और ये तुम्हारी वेडिंग बुक जो तुमने बचपन से तैयार करके रखी थी, तुम बचपन से शादी के लिए इतनी ज्यादा उतावली जो थी और तुमने मुझे कहा था कि तुम्हारी शादी सबसे हटके होनी चाहिए, इसलिए मैं तैयारी करवाने के लिए आई हूँ और गाउन सेलेक्ट करने में तो शायद 2-3 दिन ही लग जाएं। और ये कहने के बाद बोलती है हाँ वो तो टाइम लगेगा और डोंट वरी मैं तुम्हारे एनजो को भी ढूंढवा के रहूंगी। और ये कहने के बाद बानी बोलती है वो सब बाद में करेंगे, अभी तुम्हारी वेडिंग की तैयारी करते हैं। और ये सुनने के बाद कैरोलिन बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। फिर बानी पूछती है कि तुमने ये बात अलारिक को बताई है क्या और उसका क्या रिएक्शन था?
और हम देखते हैं इस मोमेंट पे कैरलाइन चुप हो जाती है और बोलती है हाँ रिएक्शन नॉर्मल ही था, और थोड़ी हेजिटेट करती है बताने से। अब फिर हम बानी और कैरलाइन को देखते हैं जो साथ जा चुके थे शॉपिंग करने के लिए उस ड्रेस की। तभी हम देखते हैं वेडिंग ड्रेस सेलेक्ट कर रहे थे और तभी कैरलाइन बोलती है मैं तुम्हारे लिए भी एक अच्छी सी ड्रेस चूज करूंगी क्योंकि तुम मेरी वेडिंग में आ रही हो। और तभी हम देखते हैं दोनों बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं। और तभी कैरलाइन बोलती है मैं बुके वाले थ्रो के लिए प्रैक्टिस कर रही हूँ जिससे कि तुम्हारे पास ही जाए। बेसिकली क्या होता है वेस्टर्न कल्चर वेडिंग्स में अगर बुके जिसको मिलता है जो ब्राइड फेंकती है वो लकी होता है और उसकी नेक्स्ट वेडिंग होती है। तो बोलती है बानी मैं तुम्हारी तरफ ही फेंकूंगी और वो तुम्हारे लिए लकी होगा। और ये कहने को प्रैक्टिस करने लगती है और तभी हम देखते हैं वहां पर डेमन आता है और उसे कैच करता है। और वहीं पर हम देखते हैं उसने एक लड़की की जान भी ले ली थी। और ये कहने के बाद बोलता है मुझे नहीं पता था मेरे ब्रदर की वेडिंग हो रही है, बड़ा अमेजिंग मोमेंट होगा। और ये कहने के बाद कैरलाइन बानी से बोलती है बानी रन, और वो डेमन पर अटैक करती है। बट हम देखते हैं कैरलाइन के ऊपर भारी पड़ता है डेमन और उसको दूर फेंक के मारता है और बोलता है ये लो तुम्हारा वेडिंग गिफ्ट, और उसको ड्रेसेस के ऊपर फेंक देता है। और तभी हम देखते हैं बानी को ढूंढने लगता है यहाँ वहां और बोलता है पुआ बानी उसकी तो कभी शादी होगी नहीं, दूसरों की शादी की तैयारियों में लगी रहती है, कहाँ पर हो तुम। और तभी हम देखते हैं उसे ढूंढने लगता है, बट तभी बानी उसके सामने आती है, उस पर अटैक करती है। और तभी कैरलाइन उठती है, एक बड़ी सी पाइप लेती है, उसके पेट के आर पार करके उसे दीवार में गाड़ देती है। और इस मोमेंट पे हम देखते हैं वो दोनों वहां से भाग चुकी थी, बट हम देखते हैं डेमन एक तरह से खुश भी था कि उसने बानी को अपने हाथों से नहीं मारा। अब फिर हम देखते हैं वहां पर आ जाती है सिबिल एनजो के साथ, और जैसे वो आती है वो बोलते हैं तुम दो लड़कियों से हार गए। और ये कहने को बहुत ज्यादा गुस्सा हो रही थी। और तभी हम देखते हैं एनजो स्टेक को देखता है और स्माइल करता है। और ये देखने को सिबिल को डाउट होता है और बोलता है तुम क्यों हंस रहे हो, तुमको कुछ पता है क्या जो तुमने मुझे अब तक नहीं बताया है। और तभी बोलता है नहीं ऐसा कुछ नहीं है, बस मैं सोच रहा था उन लड़कियों के पास कितनी हिम्मत होगी। और ये कहने को बोलता है नहीं कोई तो गड़बड़ है। और तभी वो माइंड पढ़ने की कोशिश करती है एनजो का, बट कुछ नहीं पढ़ पाती। बट एक मोमेंट आ जाता है कि बानी और डेमन बहुत अच्छे दोस्त है। और ये पता करने के बाद बोलती है समझ गई, तभी तुम उसको नहीं मारना चाहते थे और तुम और तभी तुम्हारा उसमें दिल नहीं था। और ये कहने को उसके पास जाती है और उसका ब्रेन में से वो मेमोरी देखना चाहती है जो डेमन और बानी की थी। तभी हम देखते हैं वो एक ऐसी मेमोरी देखती है जहां पर वो एक दूसरे को लड़ रहे हैं, चिल्ला रहे हैं एक दूसरे के ऊपर और एक दूसरे को डेथ थ्रेट दे रहे हैं। और ये देखने के बाद बोलती है तो बहुत सारे हार्श वर्ड है, फिर तुम उसकी केयर क्यों करते हो। और तभी उसका ब्रेन पूरी तरह से पढ़ने की कोशिश करती है और वो मोमेंट देखती है जहां पर वो एक दूसरे के साथ प्रिजन वर्ल्ड के अंदर जाने लग रहे थे। और वहां पर वो बोलती है चलो यहाँ पर कुछ चेंज किया जा सकता है। और तभी वो बानी की जगह अपने आप को रिप्लेस कर लेती है। और ये कहने के बाद उसके ब्रेन से बानी की कुछ मेमोरीज मिटा देती है। और ये कहने के बाद बोलती है चलो मैंने कुछ तो सही काम कर दिया और अब आगे काम करते हैं तीनों मिलकर। और ये देखने के बाद एनजो बहुत ही ज्यादा गुस्सा था और टेंस भी बानी के लिए। अब फिर हम देखते हैं स्टेफन को जो अभी गया था अलारिक के पास पूछने के लिए तुम फाइन तो इन सब सिचुएशन से कि कैरलाइन मुझसे शादी कर रही है। और ये कहने के बाद अलारिक बोलता है कितनी बार बोलूं, उसको भी बोल दिया था I have no problem, और तुम्हें चाहिए तो फ्लावर गर्ल्स के तौर पे मेरी दोनों बेटियों को भी लेके जा सकते हो, नॉट अ बिग डील. और ये कहने के बाद उनकी जो इंटर्न थी बोलती है हाँ इसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तुम टेंशन मत लो।
और ये कहने के बाद स्टेफन पूछता है ये दोनों कौन है, और तब अलारिक बोलता है इंटर्न्स हैं और अपना काम करना चाहिए अन्य, और प्लीज काम करो तुम दोनों। और ये कहने को स्टेफन पास आके पूछता है ये काम क्यों कर रहे हैं इतना, और तभी अलारिक बोलता है इनको एक्स्ट्रा क्रेडिट मिलेगा, इनको क्या पता है सायरन के ऊपर रियल रिसर्च कर रहे हैं, इनके लिए तो सिर्फ एक्स्ट्रा क्रेडिट के लिए पॉइंट्स हैं। और ये कहने का बोलता है हाँ ये तो सही है, बट तुमने अब तक कितनी रिसर्च की और क्या पता किया उसके बारे में। और तभी हम देखते हैं वो दिखाता है एक टूनिंग फोक और बोलता है ये हमें मिला है और पता नहीं कैसे करना है, इसके बारे में प्रॉपर इन्फॉर्मेशन कहीं भी नहीं थी, बट एक यही चीज है जो सायरन्स को इतना से हरा सकती है। और तभी हम देखते हैं, देखने के बाद बोलते हैं शायद हमें उसे स्टैब करना होगा इस चीज से। और ये कहने के बाद अलारिक बोलते हैं शायद ऐसा ना हो, क्योंकि अगर हम उनके पास जाएंगे तो हम पे माइंड कंट्रोल कर सकते हैं, शायद इसका कोई और यूज है जो पता करना पड़ेगा पेपर्स पढ़ने के बाद। अब फिर हम देखते हैं बानी का फोन आता है सीधा स्टेफन के पास और बोलती है डेमन मुझे मारना चाहता है और अगर वो मारना चाहता है तो मुझे मार के रहेगा। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कैरोलाइन पूछने लगती है कि सारे हथियार कहाँ पर रखे तुमने घर में, और ये कहने के बाद बोलता है यार लगभग मैंने हटा दिए थे क्योंकि मैं चाइल्ड प्रूफ करना चाहता था घर को, बट लाइब्रेरी के अंदर कुछ हो रहा है, तुम जाके ढूंढ सकती हो। और ये कहने के बाद जाने लगते हैं और वहीं पर स्टेफन बोलता है अलारिक से कि तुम्हारे पास अब कुछ दिन नहीं है ढूंढने के लिए, कुछ घंटे बचे हैं और जल्दी ढूंढो। और ये देखने के बाद अलारिक अब टेंस हो जाता है और अलग अलग पेपर्स में ढूंढने लगता है उस हथियार को कैसे यूज करना है। अब फिर वहीं कैरोलाइन पूछने लगती है बानी अगर मैं डेमन को अपनी वेडिंग में इनवाइट ना करूँ तो चलेगा ना, सही होने के बाद भी? और ये कहने के बाद बानी बोलती है ऐसा नहीं होने वाला है, वो स्टेफन का भाई है, तुम्हारा ब्रदर इन लॉ, उसको तो आना ही पड़ेगा। और ये कहने को बोलती है मैं ऐसा नहीं चाहती थी बाय द वे. और तभी सारी एमओ ढूंढने लगती है और क्रॉस बॉस ढूंढने लगती है और ढूंढने के बाद बाहर जाने लगती है। और जैसे ही बाहर जाते हैं हम देखते हैं कि उनके लिविंग रूम में सिबिल बैठी हुई थी और बोलती है हाय बानी मैं सिबिल हूँ और हम बैठ के बातें नहीं कर सकते क्या? और ये सुनने के बाद हम देखते हैं वो दोनों हैरान थे कि ये है कौन और हमारे घर में कर क्या रही है। अब फिर हम सिबिल को देखते हैं जो कैरोलाइन की वेडिंग बुक पढ़ रही थी और बोल रही थी डिजाइन तो अच्छे हैं बट ये यूनिकॉर्न पे राइड करने वाली चीज मुझे अजीब लगी। और ये कहने के बाद कैरोलाइन बोलती कि ये मैंने सिक्स्थ ग्रेड में बनाई थी, अगर तुम्हें ये पसंद आई है तो कॉन्ग्रेचुलेशन, तुम्हारी फैशन सेंस ग्यारह साल के बच्चे जितनी है। और ये क्या कि सिबिल की साफ बेइज्जती करती है। तभी हम देखते हैं सिबिल खड़ी होती है, उसे इग्नोर करते हुए बोलते हैं मैं यहाँ पर बानी के लिए आई हूँ और बानी तुम्हारी कोई ऐसी बुक नहीं है। और ये कहने के बाद बानी बोलती है मुझे इन चीजों में इंटरेस्ट नहीं था। और तभी सिबिल बोलती है हाँ इन चीजों में तो इंटरेस्ट नहीं है बट दो लड़कों में बड़ा इंटरेस्ट है तुम्हें, एक है डेमन दूसरा है एनजो। मैं समझ सकती हूँ एनजो तुम्हारा बॉयफ्रेंड है, उसके साथ तुम्हारा पक्का रिलेशनशिप चल चुका है कई सालों का, और ऊपर से उसका एक्सेंट है, उसका एक चार्म है, पता समझ आता है तुम्हारा, और तुम भी कितनी ब्यूटीफुल हो। But the thing is Damon के साथ तुम्हारा क्या है वो बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग है, उससे तुम लड़ती भी हो, तुम उससे बात भी करना चाहती हो, बट मैं समझ नहीं पा रही हूँ। और तुम साथ में प्रिजन वर्ल्ड में गए थे एक लंबे लंबे टाइम के लिए, तो तुम्हारे बीच में कोई इंटीमेसी हुई थी?
और तभी बानी बोलती है ऐसा कुछ नहीं हुआ था। तभी सिबिल बोलती है ऐसा कैसे हो सकता है, तुम प्रिजन वर्ल्ड में थे, एक ही दिन रिपीट पे था और तुम भी बहुत ब्यूटीफुल हो और डेमन को तुम डैम के बगैर स्पेल ही नहीं कर सकते हो, तो ऐसा कैसे हो सकता है। और तभी बानी बोलती है ऐसा कुछ नहीं हुआ है, तुम अपनी सोच अपने पास रखो। और तब बोलती है चलो बैठ के बात करते हैं और मुझे पता करना है कि तुम्हारे बीच में और क्या था, और प्लीज बैठ जाओ। और ये कहने को बोलती है अगर तुम नहीं बैठे तो मुझे बैठाना आता है अपने माइंड कंट्रोल से। और ये कहने के बाद हम देखते हैं बानी और कैरलाइन थोड़े डर से जाते हैं। तभी बानी बैठ जाती है और कैरलाइन भी, और वहीं पर सिबिल बोलने लगती है ऐसा क्या है कि दोनों तेरे लिए बहुत ज्यादा फेवर करते हैं और कोई तो गड़बड़ है, तुझे चूज करना पड़ेगा उन दोनों में से किसी एक को। मुझे मेरे सोल्जर बिल्कुल लॉयल चाहिए, चाहे एक चाहिए। तो मैं ऐसा करती हूँ अगले 20-25 मिनट में एक फाइट स्टार्ट होगी जो होगी एनजो और डेमन के बीच में, और जो इस फाइट को जीत जाएगा वो मेरा वफादार बन जाएगा और बानी तुझे चूज करना है उनमें से जिंदा कौन रहेगा। और ये कहने के बाद बानी को गुस्सा आ रहा था। अब फिर हम स्टेफन को देखते हैं जो गाड़ी से जाने लग रहा था और उसके पास डेमन का फोन आता है और ये कहने को स्टेफन बोलता है अपने फोन से फोन कर रहा है, तुझे पता है मैं तुझे ट्रेस कर लूंगा। और ये कहने को डेमन बोलता है मैं चाहता हूँ, मैं हाई स्कूल के पास हूँ, तू जल्दी आ जा, अगर तेरे पास कोई भी होप है अपने भाई को बचाने की तो तू जरूर आएगा मुझसे मिलने के लिए। और ये कहने के बाद फोन कट करता है और वहीं हम देखते हैं स्टेफन सोचता है कोई बड़ी गड़बड़ होने वाली है। अब फिर स्टेफन वहां पर पहुंच चुका था और बोलता है कोई प्लान तो नहीं है तेरा मुझे मारने का। और तभी डेमन बोलता है ऐसा कुछ नहीं है भाई, मुझे तेरी हेल्प चाहिए, सिबिल मेरे दिमाग के साथ ऐसे खेल रही है, मुझे पता नहीं चल रहा है, मुझे तुझे कुछ बात बोलनी है बट मैं बोल नहीं पा रहा हूँ, बस तीन वर्ड दिमाग के अंदर है, एप्पल सॉस पेंगुइन, इसका क्या मतलब है मैं तुझे समझा नहीं सकता हूँ और ये बहुत बड़ी पजल बनी हुई है। और तभी हम देखते हैं अपनी गाड़ी की डिक्की खोलता है और दिखाता है कि वहां एनजो को बांध रखा है और बोलता है शायद मुझे इसे मारना पड़े। और ये सुनने को स्टेफन हैरान था कि क्या तो बानी को मारने वाला था और अब डायरेक्टली एनजो को, तो कुछ बड़ा प्लान कर रही है सिबिल। फिर हम अगली सीन में अलारिक को देखते हैं जो अपने इंटर्न के साथ है और उस ट्यूनिंग फोक को देख के बोलते हैं किसको रिप्रेजेंट करता है और ये क्या है। तभी हम देखते हैं उसकी इंटर्न बोलती है शायद ये हेल का सिंबल है, जैसे कि मेरा मार्क है, और ये शायद डेविल की एक छड़ी हो सकती है। और ये कहने के बाद बोलता है नहीं उसकी तो तीन एक तरह से स्पाइक्स होती है ना, इसमें सिर्फ दो हैं, कुछ तो और चीज हो सकती है। और तभी हम देखते हैं कि उसकी इंटर्न बोलती है शायद उस टाइम में दो ही होती हो, बाद में चेंज हो गया हो। बट हम देखते हैं अलारिक को अभी भी यकीन नहीं हो रहा था उसकी बातों पर। और फिर थोड़ी देर बाद अलारिक अपने बेटियों के लिए खाना बना रहा था, उसी मोमेंट पे हम देखते हैं उनकी दोनों बेटी उसी ट्यूनिंग फोक से खेलने लगती हैं और लड़ती है कि ये मेरा है और ये मेरा है। और ये देखने को अलारिक बोलते है उसको यहीं पर छोड़ दो। और तभी हम देखते हैं उसकी बेटी वहीं पर उसको गिरा देती है। जैसे वो गिरती है उसमें एक वाइब्रेशन वाली आवाज आती है जो सिर्फ उसकी बेटी को सुनाई देती है, और वो दोनों चिल्लाने लगते हैं और बोलते हैं डैडी स्टॉप it. और तभी हम देखते हैं उसको पकड़ के रोकता है उसकी वाइब्रेशन को। और ये देखने के बाद ऊपर से उसकी इंटर्न आती है और ये देखने के बाद अब अलारिक बोलता है हाँ मैं समझ गया, ये एक ट्यूनिंग फोक ही है जैसा मैंने पहले सोचा था। और ये कहने के बाद समझ जाता है कि कैसे रोकना है अब इन सायरन्स को।
अब फिर हम देखते हैं कैरलाइन और बानी लेके जाने लग रहे थे सिबिल को उस प्लेस पे जो थी हाई स्कूल, जहां पर डेमन और एंजो के बीच में लड़ाई होने वाली थी। और तभी हम देखते हैं इस मोमेंट पर गाड़ी में एक सायरन बजने लगता है और ये देखने को सिबिल बोलती है ये क्या है, और तभी कैरलाइन बोलती है तुम्हें पता है तुमने सीट बेल्ट नहीं लगाई है, इसका सायरन है। और ये कहने के बाद सिबिल बोलते हैं मैं इमॉर्टल हूँ, मुझे कोई जरूरत नहीं है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कैरलाइन टेक्स्ट करने लग रही थी स्टेफन को और बोलती तुम अपनी इमोर्टैलिटी को किस तरह रिस्पेक्ट करती हो पता चल रहा है, 200 साल जेल के अंदर रही हो और फिर भी इस फ्रीडम की रिस्पेक्ट नहीं करती हो। और तभी हम देखते हैं बानी समझने लगती है पूरी सिचुएशन को जैसे वो टेक्स्ट कर रही थी। वही हम देखते हैं थोड़ी देर बाद सिबिल उनको एक तरह से मैनिपुलेट कर रही थी और बोल रही देखते हैं कौन जीतता है, मुझे नहीं लगता कि एंजो जीत सकता है क्योंकि उसका कोई सपोर्ट नहीं करेगा, और तुम्हें क्या लगता है कैरलाइन, और वैसे भी बानी कुछ कर तो सकती नहीं है, उसके पास मैजिक नहीं है और वो हेल्पलेस है। और तभी हम देखते हैं कि कैरलाइन के सर पे हाथ रखती है, उसकी मेमोरीज पड़ती है और बोलती है हाँ तुम्हें भी लगता है ना कि डेमन जीतने वाला है क्योंकि स्टेफन उसकी हेल्प करेगा, भाई भाई को हेल्प करेगा, एंजो को कौन हेल्प करेगा। यहाँ तक कि बानी भी उसे चूज नहीं कर रही है, कितना बुरा लग रहा है उसके लिए। बानी के पास चॉइस है, चाहे तो बचा सकती है, बट हम देखते हैं बानी बोलती है हाँ मैं अपने आप चॉइस करूंगी, और फुल स्पीड गाड़ी ले जाती है और एकदम ब्रेक मारती है। और जैसे ब्रेक मारती है सिबिल विंडशील्ड तोड़ के बाहर गिरती है और जैसे वो गिरती है हम देखते हैं वो पूछते हैं बानी तुम सही तो हो, और तभी कैरलाइन को बोलती है हाँ मैं बिल्कुल सही हूँ, ये मरी तो नहीं है बट पैदल आना पड़ेगा इसे। और ये कहने के बाद गाड़ी मोड़ते हैं और सीधा हाई स्कूल की तरफ चल देते हैं सिबिल को वहां रोड पे छोड़कर। अब फिर हम देखते हैं कि अब स्टेफन के पास मैसेज आ चुका था और मैसेज पढ़ने के बाद बोलता है डेमन ये तेरा प्लान था कि मैं तेरा सपोर्ट करूं इससे लड़ने के लिए, और तुम पागल हो गए हो, एक दूसरे से क्यों लड़ रहे हो। और ये कहने के बाद एंजो बोलता है मैं क्या करूं, अब लड़ाई ये करना चाहता है, हम में से किसी एक को जिंदा रहना पड़ेगा और यही सिबिल चाहती है। और ये कहने को बोलता है नहीं तुम्हें लड़ने की जरूरत नहीं, अपने आप पे कंट्रोल करो। और तभी डेमन बोलता है ऐसा कुछ नहीं है, और भाई मैंने तुझे बुलाया था कि तू मुझे सपोर्ट करेगा और मेरी हेल्प करेगा। और तभी स्टेफन बोलता है तू पागल हो गया है, मैं तुम दोनों में से किसी को चूज नहीं करना चाहता हूँ और तुम्हें लड़वाना भी नहीं चाहता हूँ। बट तभी हम देखते हैं जैसे टाइम करेक्ट होता है वो दोनों लड़ना शुरू कर देते हैं और हम देखते हैं बीच में उसे छुड़ाने की बार बार कोशिश कर रहा था स्टेफन, बट हम देखते हैं दोनों स्टेफन को भी मारते हैं और एक दूसरे को भी। तभी हम देखते हैं अलारिक अपने घर से निकलने लगता है और उसकी इंटर्न बोलती है तुम मुझे बता सकते हो क्या हो रहा है यहाँ पर रियल में, क्योंकि मुझे लगता है तुम कुछ छुपा रहे हो और जो भी तुम्हारा कोड है बुक और रिसर्च को लेकर वो मुझे शेयर कर सकते हो। और ये कहने को अलारिक बोलता है हाँ तुम्हें सुनना है ना तो मैं इस वेपन को लेके जाने लग रहा हूँ एक इविल एशियंट क्रीचर को मारने के लिए। और ये कहने को वहां से चला जाता है और हम देखते हैं कि उसकी इंटर्न शक में थी और रियल बोल रहा है या फिर मजाक करके गया है। अब फिर हम देखते हैं अब आने लगते हैं बानी और कैरलाइन, बट हम देखते हैं बानी बहुत ज्यादा टेंस हो जाती है और सोचती है कि वो कैसे बचा एंजो को, उसके पास पावर भी नहीं है।
और ऊपर से वो डेमन को भी नहीं मरना देना चाहती और एनजो को तो बिल्कुल भी नहीं। और तभी हम देखते हैं कैरलाइन उससे वादा करती है कि वो एनजो को कुछ नहीं होने देगी जब तक सारी चीजें उसके हाथ में हैं। और ये कहने के बाद उस लोकेशन पे पहुंचने के लिए जल्दी से जल्दी बढ़ने लगते हैं। अब वहीं पर हम देखते हैं एनजो और डेमन के बीच में घमासान लड़ाई चलने लग रही है और वहीं पर स्टेफन दोनों को रोकने की कोशिश करता है, बट इस मोमेंट पे डेमन की जान खतरे में थी। तो ये देखने के बाद स्टेफन ने अपने भाई की सपोर्ट की और लगभग एनजो को मारने वाला था, बट तभी हम देखते हैं कैरन वहां आती है, उसको रोकते हैं और बोलते हैं प्लीज ऐसा मत करो, मैंने बानी को प्रॉमिस किया है। और तभी हम देखते हैं दोनों को दूर करने लगते हैं और वहां पर डेमन आके गर्दन तोड़ता है कैरलाइन की और वहीं पर एनजो स्टेफन की, और दोनों फिर से लड़ने लग जाते हैं। हम देखते हैं उस मोमेंट पर अब डेमन लगभग मारने ही वाला था एनजो को, और वहां पर आ जाती है बानी। हम देखते हैं वो कहते हैं प्लीज तुम ऐसा मत करो, तुम ऐसा नहीं करना चाहिए, तुम दोस्त थे और तुम मेरे लिए नहीं करोगे डेमन, प्लीज कंट्रोल करो। तभी हम देखते हैं पीछे से सिबिल आ जाती है और बोलती है डेमन तुम्हारी नहीं मेरी सुनेगा बानी और ऐसा जरूर करेगा, बट तुम्हें चूज करना पड़ेगा, अब तुम्हारे पास टाइम है, चूज करो तुम्हें कौन चाहिए। और देखती है कि वहां पर एनजो मरने लग रहा था, तो ये देखने के बाद बोलती है हाँ मैं एनजो को चूज करती हूँ। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि अब सिबिल बोलती है ओके तुमने चूज कर लिया है तो, और अपना हाथ निकलवाता है डेमन सिबिल के कहने पे उसके दिल से, जिससे कि अब एनजो की जान बख्श दी गई थी। बट हम देखते हैं सिबिल बोलती है ऐसा क्यों है कि डेमन को मरना पड़ेगा, बल्कि वो तो मेरे ज्यादा अच्छा वफादार है और शायद मैं उसको ना मार के एनजो को मारने का ट्राई करूं क्योंकि वो ज्यादा फालतू हो चुका है तुम्हारी वजह से। और ये कहने के बाद बोलती है बानी तुम्हारी तो रॉन्ग चॉइस थी, बट मैं सही करके रहूंगी, मैं मारूंगी एनजो को और डेमन मारेगा तुम्हें, ये अब नया प्लान है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं अब एनजो आगे हट जाता है और बोलता है नहीं बानी को कोई कुछ नहीं कहेगा। और ये कहने के बाद अब एनजो से डील करती है सिबिल कि तुम किसी काम के नहीं रहे हो अब तक, बट तुम मेरे काम आ सकते हो अगर तुम अपनी ह्यूमैनिटी टर्न ऑफ कर लो और मेरे गुलाम बन जाओ लाइफ टाइम के लिए, तो शायद मैं बानी की जान बख्श दूं, वरना डेमन से मारा जाएगा। और कहती है प्रॉमिस करती हूँ हंड्रेड एंड वन परसेंट ऐसा ही होगा। और ये कहने के बाद एनजो बोलता है फिर तो और कोई चांस ही नहीं है मेरे पास, मुझे ऐसा करना पड़ेगा। तभी बानी बोलती है ऐसा मत करो प्लीज, तुम अंडरस्टैंड करो, कोई और रास्ता होगा। और ये कहने के बाद एनजो बोलता है नहीं और कोई रास्ता है ही नहीं, हम मुझे ऐसा करना ही पड़ेगा और हमें एक तरह से टीम वर्क करना पड़ेगा। मेरी ह्यूमैनिटी चली गई, तुम वापस ला सकती हो, तुम ही हो जो वापस ला सकती हो। और ये करने के बाद उसे किस करता है और अपनी ह्यूमैनिटी टर्न ऑफ कर देता है। और ये करने के बाद सिबिल के पीछे जाके खड़ा हो जाता है। तभी सिबिल बोलती है एक प्लान में छोटा सा चेंज है, एनजो तुम बताओ अब क्या मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड को मार दूं? और ये कहने के बाद एनजो की ह्यूमैनिटी टर्न ऑफ हो चुकी थी, वो बोलता है हाँ मार दो, मुझे किसी से कोई मतलब नहीं है। और ये कहने को सिबिल बोलती है चलो डेमन तुम इसे मार दो, मैं दस गिनती हूँ तब तुम बानी को मार देना। और काउंटडाउन शुरू करती है और फिर बोलती है एनजो फिर बताओ क्या मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड को मार दूं और क्या उसे टुकड़े टुकड़े कर दूं? और तभी एनजो बोलता है हाँ कर दो, मुझे कोई मतलब नहीं है। और ये सुनने के बाद अब बानी रोने लग जाती है और वहीं पर अब डेमन को ऑर्डर मिल चुके थे। अब फिर हम देखते हैं बानी अब भागने लगती है बाहर की तरफ और तभी हम देखते हैं उसके पीछे आता है डेमन और बोलते हैं तुम्हें पुराने स्टाइल से मारूं या फिर तुम्हारी हड्डियां तोड़ दूं। और तभी हम देखते हैं कि जैसे वो मारने वाला होता है और तभी अलारिक गाड़ी से ठोक देता है डेमन को और वो ट्यूनिंग फोक निकालता है। और तभी हम देखते हैं बाहर आ जाती है सिबिल और बोलती है तुम हो, जो भी हो दूर हट जाओ, यहाँ पर मेरा खेल चल रहा है। और तभी हम देखते हैं ट्यूनिंग फोक को देख के डरने लगती है और तभी अलारिक उसको पटक के मारता है जिससे वाइब्रेशन क्रिएट होती है और सिबिल जमीन पे गिर जाती है। और जैसे वो गिरती है हम देखते हैं एनजो मारने के लिए आता है अलारिक को और वहीं पर स्टेफन उसकी गर्दन तोड़ के मारता है उसे और वहीं पर कैरलाइन खींच के लात मारती है सिबिल को। उसी मोमेंट पे हम देखते हैं डेमन बोलता है मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा, अब ये कहानी खत्म हो चुकी है, मुझे इससे बड़ा काम करना है। और ये कहने के बाद स्टेफन बोलता है क्या काम, तू मुझे बता क्यों नहीं रहा है। और ये कहने के बाद बोलता है एप्पल सॉस पेंगुइन भाई तू नहीं समझ पाएगा, समझ ले तो बेटर। और ये कहने के बाद गाड़ी में बैठता है और वहां से चला जाता है। और हम देखते हैं अभी स्टेफन कंफ्यूज था और ये सारा ड्रामा दूर खड़ी उसकी इंटर्न देखने लग रही थी और ये सब देख के हैरान थी कि यहाँ पर रियल में हो क्या रहा है। अब फिर हम देखते हैं अगला सीन आर्मरी का, जहां पर उन्हें पकड़ लिया था सिबिल को और पकड़ने के बाद बानी बाहर खड़ी थी स्टेफन के साथ और बोलती है तुम्हें क्या दिखता है डेमन के अंदर, तुम्हें पता है ना एंजो ने अपनी लाइफ सेक्रीफाइस की है कितनी बार, और ऊपर से वो अपनी लाइफ रिस्क में डाल के हमको सबूत देता रहा जैसे कि हम उसे ट्रैक कर पाए, और तुम्हारे भाई ने कुछ भी नहीं किया फिर भी तुमने उसकी सपोर्ट ली और तुम्हारी कितनी गलत चॉइस है हर बार। और ये कहने के बाद वहां से चली जाती है। तभी हम देखते हैं उस मोमेंट पे वहां पर कैरलाइन आती है और बोलती है स्टेफन बुरा मत मानना, उसको थोड़ा बुरा लग रहा है एंजो के लिए, इस वजह से बिहेव कर रही है। और तभी स्टेफन बोलता है हाँ मैं समझ सकता हूँ और थोड़ी गलती मेरी भी है कि मैं मेरे भाई को कुछ ज्यादा ही सपोर्ट कर देता हूँ, बट थिंग is वो मेरा भाई है। और ये कहने के बाद कैरलाइन बोलती है अच्छा ऐसा करना कि आज मैं घर नहीं आ सकती हूँ क्योंकि मैं बानी के साथ टाइम स्पेंड करूंगी क्योंकि उसका मूड थोड़ा ऑफ होगा। और ये कहने के बाद वहां से चली जाती है। और हम देखते हैं सिबिल बिल्कुल भी रिएक्ट नहीं कर रही थी और मूव भी नहीं कर रही थी। अब फिर हम देखते हैं कि इस मोमेंट पे स्टेफन बार के अंदर था और बहुत ज्यादा ड्रिंक कर रहा है और बहुत ज्यादा टेंस हो चुका है ये सब चीजें सोचने के बाद। और तभी हम देखते हैं उसके पास आ जाता है अलारिक और बोलते हैं तू टेंशन मत ले, बताए तेरी शादी होने वाली है, तेरे भाई ने एक तरह से पंगा खड़ा कर दिया है, हम उसको सही करके रहेंगे क्योंकि मेरा कोई रियल भाई नहीं था, बट मैं डेमन को अपने भाई जैसा मानता हूँ और मैं उसको वापस लाना चाहता हूँ स्टेट में जैसा वो पहले था। और ये कहने के बाद स्टेफन बोलता है शायद इस बार मुश्किल हो, ये नॉर्मल से ज्यादा खतरनाक लग रहा है, सिबिल ने उस पर कुछ ज्यादा ही पकड़ बना के रखी हुई है और ये हमें छुड़वानी होगी वरना कोई बड़ी गड़बड़ खड़ी हो सकती है। और पता नहीं उसने कैसे किया है, ये मेरे भाई को एक तरह से बदल ही दिया है, बट मैं पूरा ट्राई करूंगा अपने भाई को वापस लाने का। और तभी हम देखते हैं अलारिक बोलता है मैं भी इस प्लान में शामिल होऊंगा। वहीं पर हम देखते हैं सिबिल को जो गुनगुनाने लग रही थी और ये उसकी पावर है एक तरह से अपने विक्टिम और होस्ट के दिमाग में झांकने के लिए और उनसे कम्युनिकेट करने के लिए, जहां पर हम देखते हैं वो डेमन के माइंड से एक तरह से कांटेक्ट कर रही थी और डेमन को एक विजन दिखा रही थी। उस विजन के अंदर हम देखते हैं कि वो प्रिजन वर्ल्ड का सीन, जहां पर हम देखते हैं बानी की जगह वो खुद को इमेजिन करवाती है सिबिल, और हम देखते हैं डेमन उसके लिए पैनकेक्स बना रहा था और तभी वो बोलती है तुम्हारी कुछ मेमोरीज चेंज करनी पड़ेंगी और जितने भी लोग तुमसे होप लगा के बैठे हैं उन सबकी होप को तोड़ना पड़ेगा, तभी शायद तुम मेरी पूरी तरह से सर्विस कर पाओ, मतलब मेरे को पूरी तरह से फॉलो करो, जो तुम अभी कर नहीं पा रहे हो। तुम्हारे बहुत सारे लोग हैं जो तुम्हें पीछे खींच रहे हैं, उन सबको रोकना होगा। मैं तुमसे कुछ ऐसा कराना चाहती हूँ जिससे उन सबकी होप टूट जाए और वो तुम्हें छोड़ दें। और ये कहने के बाद हम देखते हैं डेमन रोड पे जाने लग रहा था और अब तो रोड के ऊपर लेट जाता है और वहीं पर हम देखते हैं गाड़ी आती है और गाड़ी रोकने के बाद हम देखते हैं उसके अंदर कोई और नहीं, लॉकवुड था, टाइलर लॉकवुड। तभी वो बाहर आता है और बोलता है डेमन तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? और ये कहने को बोलता है हाँ तुम क्या कर रहे हो लॉकवुड यहाँ पर? और ये कहने का बोलता है मैं तो सिटी की तरफ जा रहा था और तुम ये सब कर क्यों रहे हो? और ये कहने का बोलता है तुम छोड़ दो, अपने घर जाओ, बेटर है। और ये कहने के बाद पीछे मुड़ता है और टाइलर एक गन निकालने लगता है और हम देखते हैं कि तभी उसकी गन का हाथ पकड़ लेता है डेमन और बोलता है मुझे पता है तुम्हें आर्बरी ने दी है, तुम सब लोग मिले हुए हो और मैं तुम्हें भी मार दूंगा। और ये कहने के बाद अब टाइलर बोलता है तू मुझे बिल्कुल भी नहीं मारने वाला है और ऐसा नहीं होगा। और ये कहने के बाद टाइलर को धक्का मार के जाने लगता है और तभी टाइलर बोलता है अगर तूने ऐसा कर दिया तो सब लोग तुझसे होप छोड़ बैठेंगे और ऐसा तू करेगा नहीं, मुझे पता है, तुझसे सब लोग नफरत करेंगे। और ये सुनने के बाद हम देखते हैं कि डेमन को वही तो चाहिए था और तभी हम देखते हैं उसके पास आता है, उसे बाइट करके मार डालता है और हम देखते हैं ये सब सिबिल उससे करवाने लग रही थी और यहीं पर यह एपिसोड खत्म होता है। तो गाइस हम देखते हैं कि टाइलर लॉकवुड मर चुका है, पूरी लॉकवुड फैमिली खत्म हो चुकी है। वहीं पर हम देखेंगे कि सिबिल कितनी पावरफुल है, जेल के अंदर बंद होने के बाद भी अपने किस तरह से कंट्रोल कर रही थी, वो उनके होस्ट बन चुके थे बॉडी, जिस तरह की डेमन की बॉडी है। वहीं पर हम देखेंगे बानी क्या करेगी और अब उसकी इंटर्न सबको तो नहीं बता देगी इस केस के बारे में और इन लोगों के बारे में, ये सब देखेंगे अगले एपिसोड में। और गाइस एक नोटिस, मैं दी ओरिजिनल पे वर्क कर रहा हूँ राइट नाउ, बट मैं उसको अपलोड करूंगा दी वैम्पायर डायरीज के एंड होने के बाद ही, क्योंकि मैं थोड़ा घोच-पोच नहीं करना चाहता हूं। जैसे वैम्पायर डायरीज खत्म हुआ मैं स्टार्ट कर दूंगा दी ओरिजिनल को और डबल स्पीड से, और उसके बाद भी आएंगे अमेजिंग सीरीज। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और दी ओरिजिनल ला रहा हूं गाइस, मुझे बहुत सारे कमेंट आए थे तो मैंने थोड़ा नोटिस देने की कोशिश की। तो thanks for watching, thanks for loving my channel so much, thanks a lot, like share subscribe करो और हम जल्दी खत्म कर देंगे दी वैम्पायर डायरीज को भी। बाय बाय, टाटा, सायोनारा।